कक्षा 8 प्रश्नावली 14.1 गुणनखंड। 14.1 का पहला सवाल है, दिए हुए पदों में सार्व गुणनखंड ज्ञात कीजिए। अब सार्व गुणनखंड होता क्या है? सबसे पहले गुणनखंड क्या होता है दोस्तों? गुणनखंड होता है, गुणनखंड का मतलब भी होता है, देखिए गुणनखंड गुणा के रूप में खंड यानी कि टुकड़े किए हुए। जैसे मैं एक संख्या लिख रहा हूँ, एक बीजीय व्यंजक लिख रहा हूँ फाइव एक्स वाई। अब इसको हम कैसे तोड़ेंगे, गुणनखंड कैसे करेंगे? तो फाइव गुणा एक्स गुणा वाई। असल में ये फाइव एक्स वाई इस रूप में लिखा होता है, लेकिन क्या हम गुणा बार बार ना लिखकर इस प्रकार से इसको लिख देते हैं। अगर इसको तोड़कर गुणनखंड के रूप में लिखना लिखना है तो हम इस प्रकार से लिखेंगे। अब सार्व गुणनखंड, सार्व माना सभी। जैसे मैं एक और पद लेता हूँ इसके अंदर, जैसे मैंने एक, एक और पद ले लिया, जैसे टेन एक्स, एक और पद ले लिया, इसको कैसे लिखेंगे? तो टेन, दस को कैसे तोड़ेंगे? दस को लिखेंगे पाँच गुणा दो यानी कि पाँच दूनी दस, और एक्स को लिखेंगे एक्स। अब देखिए इन दोनों में ऐसा कौन सा पद है जो उभयनिष्ठ है? तो हम देख पा रहे हैं एक तो पाँच है और दूसरा एक्स है। ये देखिए ये एक्स है, दोनों में ये पद उभयनिष्ठ है। तो हम सार्व गुणनखंड क्या लिखेंगे? सार्व गुणनखंड हो जाएगा इसका फाइव एक्स, पाँच एक्स इसका सार्व गुणनखंड हो जाएगा। इस प्रश्नावली का जो पहला सवाल है वो सारे सवाल इसी प्रकार से आपको करने हैं। पहला सवाल है बारह एक्स और छत्तीस, इस दोनों का गुणन सार्व गुणनखंड निकालना है। सबसे पहले बारह को क्या लिखेंगे? देखो सबसे पहले कुछ भी नहीं करना आता हो तो मैं जीरो से आपको बता रहा हूँ। गुणनखंड आपने कक्षा सात में पढ़े होंगे, लेकिन क्या है कि समय के साथ हम भूल जाते हैं, इंसानी दिमाग है। तो क्या करते हैं अपन बारह को ऐसे लिखते हैं। बारह को कैसे तोड़ेंगे? तो दो का लगाएंगे सबसे पहले, छः बार जाएगा, फिर दो का लगाएंगे तीन बार जाएगा, और फिर तीन का लगाएंगे, इस प्रकार से। अब छत्तीस को कैसे लिखना है? छत्तीस को भी इसी प्रकार से लिखना है। जैसे सबसे पहले लिखेंगे दो का लगाएंगे तो ये जाएगा दो एकम दो, दो आठ सोलह अठारह बार, फिर दो का नौ बार जाएगा, फिर दो का नहीं जाके तीन का लगाएंगे तीन बार, और फिर तीन का। देखिए यहाँ पर समान क्या आ रहा है, एक दो एक दो, यहाँ पे दो समान है और यहाँ पे तीन भी समान है। तो क्या करेंगे, तीन दूनी छः और छः दूनी बारह। यहाँ पर बारह एक ऐसी संख्या है जो दोनों में समान आ रही है, यहाँ पे भी और यहाँ पे भी। इसके दो तरीके हैं, या तो यहीं से कर लो समान निकाल के कि ये बारह समान आ रहा है और उभयनिष्ठ आ रहा है एक तरीके से, और या फिर अलग अलग टुकड़े करके लिख लो। मैं क्या करूँगा कि यहीं पर वो काम कर लूँगा। देखो बारह एक्स को कैसे लिखेंगे, बारह गुणा एक्स, और छत्तीस को कैसे लिखेंगे, बारह गुणा तीन। ठीक है, अब दोनों में उभयनिष्ठ संख्या कौन सी है, यहाँ पर भी बारह, यहाँ पर भी बारह। तो अपन क्या करेंगे, इसका सार्व गुणनखंड यानी कि सार्व गुणनखंड क्या आ जाएगा, सार्व गुणनखंड बराबर लिखेंगे बारह, ये इसका आंसर है। अब इसी प्रकार टू वाई को कैसे लिखेंगे, टू वाई को लिखेंगे टू वाई इक्वल टू दो गुणा वाई, और बाईस को कैसे लिखेंगे, बाईस एक्स वाई को कैसे लिखेंगे, बाईस को लिखेंगे ग्यारह गुणा दो यानी कि ग्यारह दूना बाईस गुणा एक्स गुणा वाई, इस प्रकार से लिखेंगे। अब आप देखेंगे दोनों में क्या कॉमन है, आप देख पा रहे होंगे ये दो, ये दो और ये वाई और ये वाई, दोनों में उभयनिष्ठ है। अब जो पद उभयनिष्ठ है वही तो अपना सार्व गुणनखंड है, तो इसका सार्व गुणनखंड क्या होगा, दो वाई।
ये इसका सार्वगुणनखंड होगा। आपको इसी तरीके से सारे सवाल करने हैं। चौदह पी क्यू बराबर लिखेंगे चौदह गुणा पी गुणा क्यू। अट्ठाईस पी स्क्वायर क्यू स्क्वायर कैसे लिखेंगे, देखकर डरना नहीं है आपको। चौदह गुणा दो, क्योंकि चौदह को दो से गुणा करोगे तो अट्ठाईस आ जाता है। फिर देखो पी स्क्वायर है, माना पी दो बार है, तो क्या करेंगे पी गुणा पी वापस गुणा क्यू भी दो बार है, क्यू गुणा क्यू, ऐसे लिखेंगे इसको हम। अब देखेंगे क्या क्या समान आ रहा है इसमें। देखिए चौदह, यहाँ पे चौदह, फिर यहाँ पे पी और यहाँ पर भी पी, यहाँ पर क्यू और यहाँ पर क्यू। आप देख पा रहे होंगे चौदह और पी और क्यू यहाँ पर उभयनिष्ठ आ रहा है, तो इसका क्या लिखेंगे, सार्वगुणनखंड। सार्वगुणनखंड हम लिखेंगे इसका कि चौदह पी क्यू, ये इसका राइट आंसर है। आप इसी तरीके से चौथा सवाल भी करेंगे। इस सवाल में हमको करना है दो एक्स, तो क्या लिखेंगे दो गुणा एक्स, ठीक है, और फिर गुणा एक। ये थोड़ा सा अलग डिफरेंट सवाल है, इसमें थोड़ा सा अपन दिमाग लगाते हैं। फिर थ्री एक्स स्क्वायर को कैसे लिखेंगे, थ्री गुणा एक्स गुणा एक्स। चार को कैसे लिखेंगे हम, दो गुणा एक्स गुणा नहीं, दो गुणा दो लिखेंगे, माफ़ कीजिए, दो गुणा दो चार हो जाता है। यहाँ पर एक नहीं लिखेंगे हम, अगले वाले सवाल में ऐसे करेंगे। तो आप देख पा रहे होंगे क्या समान है। देखिए यहाँ पर जो दो है, यहाँ पर दो है, लेकिन यहाँ पर नहीं है, तो क्या करेंगे हम, अब ये इसमें थोड़ा सोचना है। देखो दो को हम तोड़ते हैं, एक तो सब में आता है, इसमें भी एक आएगा, इसमें भी एक आएगा, फिर इसमें कॉमन क्या रह जाएगा, इसमें कॉमन रह जाएगा एक, एक। ये कॉमन देखो दो है यहाँ पे, यहाँ पे दो है, यहाँ पे दो नहीं है, इस जगह पे दो है, यहाँ पे तीन है, लेकिन बाकी किसमें भी नहीं है। जहाँ पर एक्स है तो यहाँ एक्स नहीं है। तो हम सीधा सा एक काम करेंगे, इसका सार्वगुणनखंड लिख देंगे। सार्वगुणनखंड एक ही एक ऐसी संख्या है जो इन सभी में आती है, तो एक इसका उत्तर हो जाएगा। आपको इसमें एक लिखना है। अब बढ़ेंगे आगे और ऐसे कैसे हम पांचवा सवाल करेंगे। पांचवा सवाल में क्या करना है अपने को, सिक्स ए बी सी और twenty four A square A B square और फिर ये बारह ए स्क्वायर बी। अब देखो इसको भी ऐसे लिखेंगे, देखो छः सब में आ जाएगा तो छः को ऐसे ही रहने देते हैं। छः ए बी सी बराबर लिखेंगे छः गुणा ए गुणा बी गुणा सी। अब लिखेंगे चौबीस ए बी स्क्वायर, इसको लिखेंगे छः इंटू चार बारह गुणा ए गुणा दो बार बी आ रहा है, दो बार बी लिख देंगे। फिर यहाँ पे बारह, बारह ए स्क्वायर बी, इसको लिखेंगे छः गुणा दो गुणा ए गुणा ए गुणा बी। अब आप देख पा रहे होंगे छः तीनों में कॉमन है, तीनों में उभयनिष्ठ है, ठीक है। अब ऐसी और संख्या बताइए, देखो ये पद सब में उभयनिष्ठ आ रहा है ये। अब देखेंगे बी, बी भी उभयनिष्ठ है, ये देखिए।
ये देखिए तो आप देख पा रहे होंगे छः ए और बी, तो इसका सार्वगुणनखंड क्या होगा, सार्वगुणनखंड हम लिखेंगे इसका कि जो छः है और ए है और बी, ये इन तीनों में पदों में आता है। ये एक तरीके से बीजीय व्यंजक होते हैं जिनमें से आपको निकालना रहता है। इस प्रकार से करेंगे। अब नेक्स्ट करते हैं, इसमें कैसे करेंगे हम, सोलह एक्स की घात तीन, तो क्या करेंगे, क्या लिखेंगे, चार सब में आता है, चार चौक सोलह गुणा एक्स को तीन बार लिखना क्योंकि एक्स की घात तीन है, फिर माइनस का चार एक्स स्क्वायर। अब देखिए इसको कैसे लिखते हैं, चार गुणा, अब माइनस का एक्स स्क्वायर है, ये माइनस की संख्या है, तो अपन थोड़ी देर के लिए माइनस को भूल जाते हैं या यूँ कर देते हैं माइनस का बाहर है, यूँ करके इसको ऐसे कर देते हैं। फिर लिखेंगे, ये लिखेंगे एक्स गुणा एक्स, ठीक है, इस प्रकार से लिखेंगे, या कोई सा भी एक पद इसमें से माइनस, जैसे ये माइनस का मान लेते हैं, है ना, या ये माइनस का मान लेते हैं, ऐसे करना है, किसी एक को मान लेना है, क्योंकि यहाँ पर मानेंगे तो ये स्क्वायर होने से वापस माइनस हट जाएगा। अब थर्टी टू को कैसे लिखेंगे, थर्टी टू एक्स को कैसे लिखेंगे, चार चौक सोलह होता है, ठीक है, चार चौक सोलह, चार पंजे बीस, चार छंग चौबीस, चार सात अट्ठाईस और चार आठ बत्तीस, समझ गए आप, चार आठ बत्तीस और फिर ये एक्स। देखो कौन ऐसा पद है जो सब में उभयनिष्ठ है, मैं देख पा रहा हूँ, आप भी देख पा रहे होंगे, चार सब में उभयनिष्ठ है, ठीक है। फिर देखते हैं एक्स, एक्स और एक्स, तो ये एक ऐसा पद है, यानी कि सार्वगुणनखंड क्या होगा, सार्वगुणनखंड होगा चार एक्स, ये एक ऐसा पद है जो सभी में आता है, तो इस प्रकार से सार्वगुणनखंड चार एक्स हुआ। नेक्स्ट करते हैं, इस सवाल को करेंगे हम दस पी क्यू। देखो दस सब में आता है, तो दस को कैसे लिखेंगे हम, क्या करेंगे, दस को हम ऐसे ही लिखेंगे ताकि हमारे सवाल करना इजी पड़ जाए, इस प्रकार से। बीस पी आर नहीं, बीस क्यू आर है, क्यू आर, तो क्या करेंगे, दस गुणा दो गुणा क्यू गुणा आर, फिर तीस आर पी है, तो क्या करेंगे, दस गुणा तीन गुणा आर गुणा पी, इस प्रकार से लिखेंगे। अब उभयनिष्ठ क्या है, दस सब में उभयनिष्ठ है, ठीक है। अब पी, पी यहाँ नहीं है, क्यू, क्यू यहाँ है, दोनों जगह है, लेकिन नीचे वाले में नहीं है, तो मतलब क्या है कि ऐसा कोई सा ही पद नहीं, यहीं से देख लो आप, पी इनमें सब में किसी में नहीं है, इसमें है लेकिन इसमें नहीं है। उभयनिष्ठ वो होगा जो सब में आ रहा होगा, तीनों पद में आ रहा होगा, तो अपना सार्वगुणनखंड होगा, सार्वगुणनखंड बराबर क्या लिखेंगे हम, बराबर लिखेंगे दस, क्योंकि दस एकमात्र ऐसी संख्या है जो सब में आती है। नेक्स्ट करते हैं, इस सवाल को हम करेंगे थ्री एक्स स्क्वायर वाई की घात तीन, क्या लिखेंगे इसको, देखो तो तीन को कैसे लिखेंगे, तीन गुणा एक, फिर इसमें एक्स दो बार आ रहा है तो एक्स गुणा एक्स, फिर वाई तीन बार आ रहा है तो वाई को तीन बार लिख लेते हैं अपन, ये वाई को मैंने तीन बार लिख लिया। अब दूसरा है दस एक्स की घात तीन और वाई की घात दो। दस को कैसे लिखेंगे, पाँच गुणा दो गुणा एक, ठीक है। फिर एक्स को तीन बार लिख लेते हैं, मैंने एक्स को तीन बार लिख लिया, वाई को दो बार लिख दिया। अब छः एक्स की घात दो वाई की घात दो जेड, इसको कैसे लिखेंगे, तीन गुणा दो गुणा एक, फिर लिखेंगे एक्स दो बार, ये एक्स दो बार गुणा वाई भी दो बार, वाई भी दो बार गुणा जेड एक बार, जेड एक बार। अब आप क्या देख पा रहे हैं इसमें, ऐसा कौन सा पद है जो उभयनिष्ठ आ रहा है? तो मैं देखता हूँ सबसे पहले एक, एक सब में आ रहा है, फिर देखो एक्स, तो एक्स यहाँ पे भी है, यहाँ पे भी है और यहाँ पे भी है, लेकिन ये देखना पड़ेगा कि एक्स है कितनी बार। देखो वापस दूसरी बार मैंने किया तो दूसरी बार भी आ गया, लेकिन तीसरी बार नहीं आएगा। फिर देखते हैं वाई, वाई कितनी बार कॉमन आएगा, यहाँ पे एक, यहाँ पे दो, फिर वाई को और देखते हैं तो एक बार और कॉमन आ गया। अब जेड, अब ये नहीं है, देखो एक्स एक्स दो बार और वाई वाई दो बार और एक तो है ही, तो इसका सार्वगुणनखंड क्या हो जाएगा, सार्वगुणनखंड, सार्वगुणनखंड आ जाएगा एक्स की घात दो और वाई की घात भी दो, क्योंकि एक्स भी दो बार आएगा और वन, वन का कोई वैसे वैल्यू रह जाता है नहीं, तो वन को हम लिखते नहीं हैं। अब इस प्रकार से आपको ये सारे ही सवाल कंप्लीट होते हैं। अब बढ़ते हैं आगे और दूसरा सवाल करते हैं। अब इतना टाइम हो गया देखते देखते, अब आपसे एक दिल से गुजारिश है, अगर ये वीडियो आपको पसंद आता है और मेरा काम आपको पसंद आता है तो वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें, क्योंकि शेयर करने से भला होता है किसी का। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, आपको नई नई जानकारी इसमें मिलती रहेगी। और हाँ दोस्तों, आप अगर सब्सक्राइब करते हो तो आपको सारी जानकारी लेटेस्ट न्यूज़ इस पर मिलेगी, ये मेरा वादा है। और सारे सवाल जो अभी लेटेस्ट किस तरीके से किए जा सकते हैं वो है, बाकी यूट्यूब पर काफ़ी पुरानी पुरानी वीडियो पड़ी है जिसको भी देख सकते हो आप, लेकिन मैं एक नए तरीके से और अभी नई वीडियो बना रहा हूँ, तो इस हिसाब से आपके लिए ये सबसे बेस्ट ऑप्शन है।